वाट्स अप गाइज गुड इविनिंग फिर से बार बहुत बहुत स्वात है हमारा चानल स्टॉक मार्केट आड़ तो दोस्तो बात करने बाले हिंदुस्तनी जींग की बारे में त्री मौन्थ पहले मैं यहां पर तार्गेट दिया था 350 का अभी अगर मैं उपन करता हूं च जल्दी आर्चिव करेगा अगर हम लोग वान मौन्थ की चाट बटन देखेंगे तो यह से आर देख सकते हो कोई भी ज्यादा मोमेंटम नहीं है नहीं है छे माईने में 14 परसंट की रिटन दिया है और दोस्तों देखोगे तो इसका बड़ा रेजिस्टांस है 350 अगर एक पर इसी को टॉच करके उपर चला जाए ब्रेक आउट कर दिया तो और भी उपर एसे आर जा सकता है 450 तक एसे आर जा सकता है 450 इसका नेक्स तरगेट है लेकिन सौर्टम तरगेट 350 का है अगर आम लोग वान एयर देखेंगे आप देख सकते हो 40 परसंट की रिटन दिया है क 92 करके रिस्टिंग हुआ था 2006 में सपर्ट सुरू किया था वहाँ बर ठीके अगर अभी हम लोग देखेंगे 334 में मिल दाए 350 का सटम तरगेट है हिंदुस्तानी जींका आज का डेट देखेंगे एनसी का अफिसल ओश्यर में मिलियंस में भॉली में 362 इसका हाई है 197 इसका दिविडेंट प्रोवाइड किया था है यहाँ पर आप देख सकतो हो यह 2020 का डाटा है 21 रुपिया करके डिविडेंट दिया था और दोस्तों डिविडेंट यहाँ पर नहीं दिया है अनौंसमेंट हुआ है 17 अगर देखोंगे तो यहाँ पर हम लोग को देखने के लिए मि लार्ज मार्केट के आपे 1,34,000 करोड का मार्केट के आपे सेक्टर पी 15 है बुबालू 76 है डिविडेन कमपनी 6.68 करता है ROC यहां पर 26 है ROE यहां पर 21 है फेस बलू 2 का है करजा देखोगे 7,117 करोड का करजा है लेकिन कोई गुना ज्यादा रिजर्ब कमपनी रखा है जो कि 31,000 करोड का कभी भी कमपनी चाहे तो करजा को चुका सकता है एक सेकेंड में 45,000 करोड का आसेट है और भॉलिम देख सकतो बहुत ज्यादा है फ्री क्याश भी कमपनी के पास पढ़ा है जो कि 8,140 कमपनी थ्री यर से प्रोफिट जेनरेट नहीं कर पर है अनिंग पर सेर 20 रुपी से नेट वर्थ कमपनी का 32,000 करोड का नेट वर्थ है डिविडेन पेयाउट 100% से ज्यादा है अगर हम लोग नीचे जाएंगे देखेंगे कमपनी तो अलमस्ट डेट फ्री है माइनिंग खेत्र में काम करता है और इस फिल का नमबर वान कमपनी है क्वाटरली कारवार देखेंगे 2993 का एक्सपेंड हुआ था 6,500 का सेल हुआ है प्रोफिट देखेंगे तो 2400 करोड से 1900 करोड यानी क्वाटर बाइस घाटा है इयर बाइस देखेंगे 11,000 का एक्सपेंड किया गया था 35,000 का सेल हुआ नेट प्रोफिट अगर हम लोग देखेंगे 7,980 करोड से 8,604 करोड का एक संदर मोनाफा कमपनी जेनरेट किया है और डिविरेंट पे आउट भी बढ़ा है और कॉंपाउंडिंग ग्रोफ 36% है 55 CIGR है और रिटर्न अन एकुटी 21% है अगर हम लोग देखेंगे असेड में ग्रोफ हो रहा है की नहीं असेड में थोड़ा सा गिरा बटे अगर हम लोग क्यास प्लोफ देखेंगे क्यास प्लोफ थोड़ा सा माइनास है ये दो दिक्कत बाली चीज हम लोग को देखने के लिए मिला प्रोमोटर होल्डिंग 64% है एफ़ाई बालो के पास 0.83 है जो कि आगे ज़्यादा था अभी कम कर दिये हैं गर्मेट के पास 29 है और यहाँ पर पॉब्लिक 1.91 उठा के रखें यानि ज़्यादा माल यहाँ पर गर्मेट उठा के रखाए अगर आप होल्ड करोगे तो 350 इसका सोर्टम तार्गेट है लॉंग तम तार्गेट 450 है और दोस्तों डिविडेंट बहुत ही जल्दी आपको मिलेगा ठीके तो उम्मीद करता अंफ्रावशन आपको बसंद आयोगी हिंदूस्तानी जीनका मिलता है को नेस्ट इन्रेशन वीडियो में तक्लेज जाय हिंद बंदमात्रम